गुरु Rabindranath tagore. गुरु Rabindranath tagore का जन्म सात मई अठारह सौ सतासठ को कोलकाता में हुआ। उनके पिता का नाम देवेंद्र नाथ टैगोर, माता का नाम शारदा देवी। वे अपने माता पिता की तेरहवीं संतान थे। Rabindranath tagore एक कवि, उपन्यासकार, नाटककार, चित्रकार और दार्शनिक थे, जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आठ वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी पहली कविता लिखी। सोलह वर्ष की आयु में उन्होंने कहानियाँ और नाटक लिखना आरंभ कर दिया था। एक हज़ार कविता, आठ उपन्यास, आठ कहानी संग्रह और अनेक लेख लिखे। दो हज़ार से अधिक गीत लिखे। उनके दो गीत आज भारत और बांग्लादेश के राष्ट्रीय गान है, भारत का जन गण मन और बांग्लादेश का अमार सोनार बांग्ला। उन्हें गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति है। उनकी शिक्षा सेंट जेवियर स्कूल से हुई। टैगोर ने इतिहास, भाषा विज्ञान और अध्यात्म से जुड़ी पुस्तकें भी लिखी थी। गुरु Rabindranath tagore की कुछ प्रमुख रचनाएँ। गीतांजलि, पूरब प्रवाहिनी, शिशु भोलानाथ, महुआ, वनवाणी, परिशेष, कणिका, नैवेद्य। पिता ब्रह्म समाजी होने के कारण वे भी ब्रह्म समाजी थे। उनकी रचनाओं में मनुष्य और ईश्वर के बीच चिरस्थित संपर्क की विविध रूपों में अभिव्यक्ति मिलती है। 1913 में गीतांजलि के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला। राजा जॉर्ज पंचम ने नाइटहुड की पदवी से सम्मानित किया था। 1919 जलियांवाला हत्याकांड के विरोध में उन्होंने यह उपाधि लौटा दी थी। गुरुदेव Rabindranath tagore की मृत्यु सात अगस्त 1941 को हुई।